ये है ओप्पो का नया F twenty three five G। ये ओप्पो की भाई सबसे ज्यादा बिकने वाली सीरीज में से एक है। बट ये वाला स्मार्टफोन मेरे को थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है, क्योंकि अब जितने भी स्मार्टफोन्स आ रहे हैं या तो कोई गेमिंग वाला स्मार्टफोन है या तो कोई परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन है। हर स्मार्टफोन एक अलग कस्टमर के लिए बनाया जाता है, बट ये वाला किसके लिए बनाया गया है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और आप भी अगर फोन देखोगे तो आपको भी यही सेम चीज फील होगी। पैकेजिंग काफी स्टैंडर्ड है, आपको एक केस मिल जाता है, केस के अंदर एक टेक्सचर है और एक्चुअल भाई केस की क्वालिटी डिसेंट लग रही है, पुस्तकें भी हाई क्वालिटी लग रही है। ये हमारा सिम इजेक्टर टूल है, इस पे हैप्पी फेस बन रखा है। ये है हमारा स्मार्टफोन। कलर तो इंटरेस्टिंग सा लग रहा है, बैकग्राउंड में मैच हो रहा थोड़ा थोड़ा। ये एक अस्सी वॉट का चार्जर दिया, बट फोन सड़सठ what he support करता है। ये एक U S B type C cable है। बट मैं आपको अगर सीरियसली बताऊं, ये एक मिड रेंज स्मार्टफोन है और इसका प्राइस चौबीस पच्चीस हजार के अराउंड आना चाहिए और थोड़े ऑफर लगा के तेईस हजार के अराउंड का भी आ सकता है। बट इस वाले स्मार्टफोन का अगर आप डिजाइन देखोगे पूरा एक गोल्डन फिनिश बैक साइड में आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे ऐसे लाइनें लाइनें बन रखी है, थोड़ा सा मैट्रिक्स वाली फील आती है। कैमरा भी काफी एक इंटरेस्टिंग सा सेटअप है और जो साइड्स हैं पूरी फ्लैट है, वैसे है गोल्डन फिनिश में बट है पूरा स्मार्टफोन प्लास्टिक। ये वाला स्मार्टफोन किसके लिए सही है, किसके लिए बनाया गया है, इसको समझने के लिए आपको ऑनलाइन और ऑफलाइन मार्केट को समझना। जो ऑनलाइन स्मार्टफोन बेचा है ऑफलाइन बेचा है काफी ज्यादा डिफरेंस होता है। एक्चुअली ऑनलाइन जब देखने जाता है बंदा स्पेक्स देख के ज्यादा लेता है, उसको प्रोसेसर कैमरा सारी चीजें भाई नंबर वंबर मस्ती होते हैं। और ऑफलाइन लेने जाते हैं जब लोग, उनको हाथ में पकड़ के अगर प्रीमियम फील आए, कोई लेदर वेदर दे रखा है, कुछ ग्लास ग्लास दे रखा है, तो डेफिनेटली भाई उसके बिकने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। और ऑफलाइन बेचने में डेफिनेटली ओप्पो काफी ज्यादा तगड़ा। और काफी सारे स्मार्टफोन होते हैं जो भाई बिल्ड और डिस्प्ले में बहुत नेक्स्ट लेवल होते हैं, बट ये उनमें से एक नहीं है। इसका जो पुराना वाला वेरिएंट था उसमें आपको एक काफी इंटरेस्टिंग सा, आपको एक थोड़ा लेदर सा, थोड़ा चमकीला सा ऐसा डिजाइन मिलता था। अगर हाथ में पकड़ो डेफिनेटली एक प्रीमियम फील देता था। ये हाथ में पकड़ने कंफर्टेबल है, दिखता भी डिसेंट है, बट ऐसा कुछ अलग नहीं है। और इसका जो डिस्प्ले भी है वो भी एक सिक्स पॉइंट सेवन इंच का एक L C D ten eighty P display है। वैसे वन ट्वेंटी हर्ट्ज है, काफी ज्यादा फास्ट चल जाता है, बट इस प्राइस पॉइंट पे आपको ऑलमोस्ट सारे स्मार्टफोन्स में एक एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है। ये चीजें अगर ये बहुत ही कैमरा सेंट्रिक या एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन होता तो इसमें थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज चल जाता, बट बाकी सारी चीजें भी एकदम एक्स्ट्रॉर्डिनरी नहीं लग रही। एक ही करके सारी चीजें दिखाता हूँ। वैसे बैक साइड में तीन कैमरा दे रखे हैं, एक सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ है और दो मेगापिक्सल का माइक्रोस्कोप वाला। <laughs> भाई ये मेरे को इंटरेस्टिंग लगा, माइक्रोस्कोप भी मस्त चेक करेंगे, लकीरें वकीरें देख लेंगे। पिछले साल भी हमने जब टेस्ट करा था एक्चुअली काफी ज्यादा कूल था। इससे पहले हमने जो एफ ट्वेंटी वन pro भी रिव्यू करा था कुछ टाइम पहले, उसमें भी आपको एक एमोलेड डिस्प्ले मिलता था। वाला स्मार्टफोन भी अगर आप देखो तो वो भी इक्कीस हजार के अराउंड में अभी अवेलेबल है। ओवरऑल बिल्ड हाथ में पकड़ने में कंफर्टेबल है, फिंगरप्रिंट स्कैनर काफी फास्ट है, राइट साइड में पावर बटन में ही है नहीं, नीचे की साइड पे स्पीकर, एक हेडफोन जैक भी दे रखा है, यूएसबी टाइप सी का पोर्ट भी है, यहाँ volume button, SIM ejector tool से अगर मैं निकाल के दिखाऊं तो एक हाइब्रिड सिम स्लॉट आपको मिल जाता है, दो सिम लगा सकते हो या फिर एक माइक्रो एस डी भी लगा सकते हो। हाथ में पकड़ने में काफी लाइट सा फील होता है, वैसे है तो पतला ही, बट पांच हजार एम एच बैटरी है, सिक्सटी सेवन what तक ये चार्जिंग ले लेता है। और ये इस स्मार्टफोन में डेफिनेटली एक अच्छा पॉइंट बोल सकते हो। इस वाले प्राइस पॉइंट में यूजुअली एक प्राइमरी सेंसर होता है और उसके साथ या तो वाइड एक आपको मिल जाता है या फिर आपको टेलीफोटो मिल जाता है। ओप्पो ने इन दोनों की जगह एक माइक्रोस्कोप वाला लेंस यूज करा है, बट मेरे हिसाब से ज्यादातर लोग एक टेलीफोटो या वाइड प्रेफर करते हैं डेली लाइफ में। सबसे पहले हम सेल्फी लेंगे।
ये वाली हमने सेल्फी ली है, ये एक्चुअल काफी अच्छी लाइटिंग कंडीशन है। इसमें ऐसे कि देख सकते हो जूम करके अच्छी डिटेल आ रही है, बट जैसे हमने अलग अलग लाइटिंग में ली, ज्यादातर लाइटिंग में आपको डिटेल्स अच्छी मिल जाती है, बट स्किन टोन थोड़ी से ऐसे अंडर सैचुरेटेड से लगते हैं और कलर्स ऐसा लगता है थोड़े से फीके फीके कलर फील होते हैं। बैक साइड से भी हमने पत्ते वत्ते रखी है, इसकी भी फोटो खींच के देखते हैं। जैसे यहाँ पे भी एक पत्ते के लिए तो अच्छा बैकग्राउंड ब्लर आ रहा है, जो फोटो भी है वो भी काफी शार्प लग रही है, बट ये थोड़ा इनकंसिस्टेंट फील होता है। ये सेम सिचुएशन में हमने दूसरी फोटो खींची तो इसमें स्किन टोन्स काफी व्हाइटिश, थोड़ा सा ऐसा फेडेड नॉइजी ब्लैक ऐसे फील होते हैं, बट इतना खराब नहीं लग रहा। कभी कभार थोड़ा ज्यादा सैचुरेट करता है, जैसे विपुल की टी शर्ट थोड़ी ज्यादा रेड लग रही है और बैकग्राउंड पूरा ही ओवर एक्सपोज हो गया है। और पोर्ट्रेट में कभी कभार अनइवन लाइटिंग लगता है, ऐसा लगता है चेहरे को अलग से थोड़ा एडिट करके ग्लो ऐड करा गया है। माइक्रोस्कोप वाला मोड यहाँ पे है, हमने भाई कॉफी बीन, चाबियां और हमारी जीप, और मेरी जीभ अलग सी तो लगती है भाई। <laughs> ये कॉफी बीन में दिखाता हूँ। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, ये तो कुछ अलग सा ही लग रहा है भाई, को कुछ ज्यादा ही जूम कर लिया भाई इसने। माइक्रोस्कोप में तो मजा आ रहा है भाई। चाबी का टेक्सचर दिख रहा है भाई, कुछ ज्यादा टेक्सचर वेक्सचर दिख रहा है भाई। ये चाबी के ग्रूव्स हैं, नीचे वाला ग्रूव है, ये ऊपर वाला ग्रूव है भाई। ये डस्टर है, ये जो एक्चुअली ब्लैक ब्लैक दिख रहा है ना, इंक के पार्टिकल जो हमने इससे इंक पोंछी है। बाल देखो, देखो बाल देखो, ओ भाई बाल तगड़े दिख रहे हैं। एक चीज काफी तगड़ी करी है भाई, माइक्रोस्कोप के जिस साइड में फ्लैश लगा रखा है तो इसलिए फोटोज लेनी भी काफी आसान हो जाती है। माइक्रोस्कोप वाली शॉट चाहे अपने हाथ के लिए हो, चाहे सब्जियों के लिए हो, चाहे फ्रूट्स के, चाहे टेक्सचर्स के, कारपेट के, ये सारे काफी अच्छी क्वालिटी में आए। बट जो ओवरऑल कैमरे की प्रोसेसिंग है वो मेरे को इनकंसिस्टेंट लगी। फिफ्टी परसेंट फोटोज अच्छी आ जाती है, फिफ्टी परसेंट फोटोज में दिक्कत भी आती है और थोड़ा सा ऑफ फील होता है क्योंकि यूजुअली ओप्पो का कैमरे वाला सॉफ्टवेयर काफी तगड़ा रहता है। इसमें आपको प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स मिल जाते हैं जिनको आप रिमूव कर सकते हो। थोड़ी गेम खेलने वाली कैंडी क्रश है, कुछ काम की भी है फोन पे, हॉट फ्री गेम्स है, जोश है, लिंक्डइन है, जो एक्स्ट्रा ऐप्स हैं वो सारी आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। हॉट ऐप्स हॉट गेम्स नहीं होती है। उसके अलावा इसमें आपको colour O S thirteen point one देखने के लिए मिलता है एंड्रॉइड थर्टीन के ऊपर भी, और जो एक्चुअल एक्सपीरियंस है वो काफी हद तक स्मूथ फील होता है। कलर ओएस काफी मतलब अपना कलरफुल है, काफी ज्यादा फीचर पैक्ड है, वॉलपेपर कस्टमाइज करना है, डिजिटल वेलबींग वाले जितने फीचर्स हैं, बेसिकली कलर ओएस के जितने एक्स्ट्रा फीचर्स हैं आपको मिल जाते हैं। काफी लोगों को पसंद आता है कलर ओएस, काफी लोगों को थोड़ा स्टॉक प्रेफर करते हैं, बट वो पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर। नोटिफिकेशन भी इसमें गेम सेंटर में थोड़ी बहुत आती हैं, बट सारी नोटिफिकेशन आप ऑफ कर सकते हो। इस वाले स्मार्टफोन में स्नैपड्रैगन सिक्स नाइंटी फाइव प्रोसेसर है। ये मतलब सोलह अठारह हजार के जो प्राइस पॉइंट के स्मार्टफोन्स होते हैं उनमें यूजुअली आता है। बीस से तेईस हजार रुपए के प्राइस पॉइंट में स्नैपड्रैगन के सेवन जेन प्रोसेसर स्टार्ट हो जाता है। RAM D D R four X मिल जाती है, मीडियम सेटिंग में गेम सही चल जाते हैं, हम भी खेलते हैं। एक चीज का टाइम आ गया। इसमें आप मैक्स पे या तो लाइट सेटिंग पे चला सकते हो या फिर एक्सट्रीम पे हाई सेटिंग में चल जाती है। इस वाले प्राइस पॉइंट पे यूजुअली गेम्स मैक्स सेटिंग पे चल जाती हैं। चल तो सही रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही। लेफ्ट से अगर आप स्लाइड करो तो गेमिंग मोड आता है। इसमें काफी सारे ऑप्शन है गेम में, फोकस मोड आप चेंज कर सकते हो, आवाज अपनी चेंज करके बता सकते हो। अगर आपको क्विक स्टार्टअप करना है तो इसमें मतलब ये मेमोरी में एक्चुअली गेम रहेगी। प्रो गेमर मोड लुक कर दोगे तो इसमें आपको परफॉर्मेंस थोड़ी इंप्रूव दिखेगी।
और थोड़ी बैटरी भी ज्यादा लेगा। स्नैपड्रैगन सिक्स नाइंटी फाइव भाई बीस हजार के नीचे काफी एक कॉमन प्रोसेसर है और हमने बहुत बार टेस्ट कर रखा है, बट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे भाई आपको बेटर प्रोसेसर्स मिल जाते हैं। अगर आप पूरा इकट्ठा अगर मैं आपको करके बताऊं तो बेसिकली इस वाले स्मार्टफोन में ऐसा कुछ बुरा नहीं है, इसमें आप थोड़ी बहुत गेमिंग कर सकते हो मीडियम सेटिंग पे, बट भाई गेमर्स के लिए भी ये वाला स्मार्टफोन नहीं बनाया। तो बेसिकली क्वेश्चन आता है ये वाला स्मार्टफोन किसके लिए बनाया गया, तो मैं अपना थोड़ा थ्योरी लगाता हूँ ना। इस वाले स्मार्टफोन को बहुत ही कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन बोल सकता हूँ, ना एक बहुत ही परफॉर्मेंस सेंट्रिक स्मार्टफोन, ना ही हाथ में ऐसे पकड़ने में और भाई डिस्प्ले पे यूज करने में बहुत तगड़ा फील हो रहा हो। तो भाई ओवरऑल सारी चीजें ओके ओके सी हैं, एक दो चीजें थोड़ी तगड़ी सी हैं, जैसे माइक्रोस्कोप बहुत बढ़िया काम करता है, जो बैटरी और चार्जिंग है वो काफी सही लगती है, और मेरे को लगता है बहुत ही कम लोग होंगे जो माइक्रोस्कोप के लिए एक स्मार्टफोन खरीदने जाएंगे या फिर खाली बैटरी उनको एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट चाहिए होगा स्मार्टफोन के अंदर। देखो मैं अपना पर्सनल बताऊं, मेरे हिसाब से ओप्पो को ना ऐसा थोड़ा सा सुंदर सा स्मार्टफोन बनाना था, ऐसे गोल्डन कलर का अलग सा ऐसे चमक के दिखे, क्योंकि उसके पुराने वाले वर्जन भी थे उसमें भी काफी सिमिलर सा था भाई, डिजाइन डिजाइन काफी अच्छी थी, और एक्चुअल डिजाइन पेपर पे सही लग रही होगी गोल्डन गोल्डन, बट एक्चुअल हाथ में पकड़ने में काफी स्टैंडर्ड सी फील होती है। अभी के लिए किसके लिए बनाया गया वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग फील होता है।
इस वाले स्मार्टफोन का प्राइस पच्चीस हज़ार रुपए। मेरे हिसाब से डिस्काउंट डिस्काउंट लगा के अगर बीस के अराउंड आपको मिल जाता है तभी एक डिसेंट स्मार्टफोन बन जाएगा, बट पच्चीस हज़ार पे इससे काफ़ी बेटर स्मार्टफोन्स मिल जाते हैं।
अगर आपको ओप्पो के ही स्मार्टफोन्स पसंद आते हैं और ओप्पो का जो सर्विस का एक्सपीरियंस है वो आपको बहुत पसंद आते हैं तो शायद आप इस वाले स्मार्टफोन को खरीद सकते हैं, बट उसके अलावा किसको और रिकमेंड करा जाए वाला स्मार्टफोन वो मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है। आप लोग भी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना भाई आपको कैसा लगा यह स्मार्टफोन, और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.